गया के इमाम गंज प्रखर नंतरगर्द बगेया और कोश्मा के दरजनों ग्रामीर सुक्रवार को जिला पदाधिकारी कार्याले पहुँचें उनकी सिकायत थी कि वहां के दवंग दीलर के पती अपने हिस्से का खाध्यान मागने पर मारपीट करते हैं और वहीं केस में फसाने की धमकी भी देते हैं गया समरहाले पहुचने के बाद जिला आपूर्टी पदाधिकारी ने मामले की गंभीरता को समझते हुए ग्रामीरो को बुलाया और उनकी बातों को सुनकर कारेवाही करने का आस्वासन दिया है दरासल यह मामला गया जिले के इमाम गंज प्रखंट के सिद्धपूर पंचायत के ग्राम बगेया वार्ड नंबर 6 और ग्राम कोस्मा बार्ड नंबर 7 के ग्रामीरो का है जहां के डीलर मंजु देवी हैं जिनके पती राम प्रवेस यादव 5 किलो खाद्यान की जगए कम देते हैं ग्रामीरो के साथ आए इमाम गंज के पूर्व उप्रमुक्यदार यादव ने बताया कि 5 किलो अनाज के बाद पैसा पूरा लिया जाता है ग्रामीरो का सरकारी रेट 2 रुपे प्रत किलो है और 4 रुपे प्रत किलो की दर से डीलर द्वारा वसूली की जाती है चावल का सरकारी रेट 3 रुपे प्रत किलो है और उसे भी बढ़ा कर लिया जाता है ग्रामीर जनतादवारा इसका विरोध करने पर डीलर बोलता है कि जहां जाना है जाओ, शिकायत करने से कुछ होने वाला नहीं है साथ ही मार पीट करता है और धमकी भी देता है इमो से सिकायत के बाब जूद कोई कारेवाही नहीं हुई तो डीम से मिलने पहुँचे केदार यादव ने बताया कि इसनी सिकायत सेर घाटी SGO से की गई थी उन्होंने जाच के रिए इमाम गंज एमो और बियमो को जिम्मेदारी दी थी किन्तु मिली भगत पर मामले को जाच के नाम पर रफादफा कर दिया गया वहीं जाच की जानकारी होती ही डीलर मंजू देवी के पती राम प्रवेस यादव ग्रामीडों के साथ लड़ाई जगड़ा करने लगे यह मामला लगतार चल रहा है जिससे ग्रामीड उभोकता तरस्त हैं ग्रामीडों ने बताया कि डीम कारियाले में सिकायत करने के लिए पहुँचे थे किन्तु जिला आपूर्ति पदाधिकारी ने उन्हें रोग दिया और कहा कि वे अपने इस तर से इस मामले की जाच करें जिला आपूर्ति पदाधिकारी के आस्वासन के बाद उन्हें आवेदन दिया गया है आक्रोशित ग्रामीडों का कहना था कि यदिकारे वाही नहीं हुई तो ग्रामीड अंदोलन करेंगे पांच के जी था वो भी चार के लिए जाता है और अपने अधिकार को मांगने के लिए सही काम के लिए लाटी फरहर करते हैं समझ गया जिसका यह भी हुई है यह फाइयार नमर जो है से काउंटर केस पूलिस कर दिया है 124 22 और 125 अब इस आलहत में हम लोग उसर आये हैं जिला पदाधिकारी किया है तो जिला पूर्ति पदाधिकारी हम लोग का बुला कि अपने आपिस में और रिशिविंग किये और बोले कि यह मों से हम बात किया है और यह मों जाएगा और सब को सही रेट बाटेगा जोदी नए टीम गठन कर रहे हैं जांच होगी और कल से मों जाकर आपने समझ जो है से बटवाएगा यह क्या मामला है हम लोग आया है इमाम गज परखंड से सिद्पूर पंचाइक मामल यह है आपका लॉक्डाउन से लागू के थरेंदर मोधी प्रधान मंत्रिया पांच किलो फैसे वाले सभी अनाच चार के जी दिया जाता है एक आदमी पर आट के जी दिया जाता है जो भी तोलने के बाद साड़े साथ के जी होता है और रेट जो है सरकारी है दो रूपे ग हम लोग पर कराया गया है जो काउंटर एफायार हुई है हम एफायार की हैं यह 125 वाइस हो हम पर किया है डिलर का द्वारा जो हुआ है वह 124 वाइस है तो इसलिए हम लोग सभी जूट होकर का है कि जीला पताधिकारी मंदार आदमी है उनके पाशाएंगे वहार पांच के जी मिलेगा फिर ही थहाव फिर पीछी मिलेगल और और एक सब्सक्राइब मेंरे का और अपनी आपका फिर और फुरकल को अच्ताएंगे ャाइदंानध मेंडायों वह 500 वाइस को तक दिला है और फोटमारी अ Underवन्ड प्रकल कुलेए सुझेान निभी का यो का यह में भेजा गया था उन लोग जांच में गया और पहला ही से आपका डिलर को सेटिंग कर दिया था कि तो अपना आदमी रखना अब अपना आदमी पुरा